गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में आज प्रस्तुत है कक्षा आठ गृह शिल्प का पाठ, खाद्य पदार्थों में मिलावट। आइए शुरू करते हैं। खाद्य पदार्थ का नाम, मिलावट किए जाने वाले पदार्थ। गेहूँ, कम दाम का गेहूँ, जौ तथा कंकड़। चावल, कम दाम का चावल, संगमरमर चूरा कंकड़। दाल, अरहर की, खेसारी की दाल कंकड़। नमक में सफ़ेद बालू, पिसी धनिया, लकड़ी का बुरादा, घोड़े की लीद, गोबर आदि। जीरा, घास के बीज, मिट्टी, बालू। पिसी हल्दी, पीली मिट्टी, पीला रंग, रंग देने के लिए लेड क्रोमेट में रंग। आटा और आट, आटे की भूसी। पिसी मिर्च, पिसी मिर्च में पिसी ईंट, गेरू मिट्टी। काली मिर्च, पपीते के सूखे बीज, हींग, गोंद, पिसी हुई उड़द की दाल सुखाकर। केसर, भुट्टे के बाल का रेशा। मिठाई बालों, मिठाई वाले रंग, कपड़े रंगने वाले रंग। चाय, लकड़ी का बुरादा तथा प्रयोग की हुई सूखी पत्ती, रंगी पत्ती। बेसन, खेसारी दाल का आटा, मक्के तथा मटर की दाल का आटा। शहद, गुड़ की चाशनी, चीनी, मैदा, सरसों का तेल, अलसी का तेल, कटया की के बीज का तेल, रेप रेपसीड तेल, अन्य सस्ते तेल, शुद्ध घी तथा मक्खन, वनस्पति तेल, वनस्पति तेल में पशुओं की चर्बी, दूध, पानी, नकली दूध, कृत्रिम दूध। खाद्य पदार्थों में मिलावट का स्वास्थ्य पर प्रभाव। विषाक्त अथवा मिलावटी भोजन करने के कारण आए दिन खबरों में यह खबर, अखबारों में यह खबर पढ़ने को मिलती है कि भोजन करने के उपरांत परिवार के सभी सदस्यों की मृत्यु हो गई है अथवा किसी शहर में मिलावटी तेल के इस्तेमाल से ड्रॉप्सी बीमारी के शिकार हो गए हैं। खाद्य पदार्थों के नाम मिलावट किए जाने वाले पदार्थ। दूध, कपड़ा धोने का सोडा, यूरिया, सोयाबीन, शक्कर, क्रीम निकला हुआ दूध, ग्लूकोज पाउडर को पानी में घोलने से दूध जैसा दूधिया तरल पदार्थ बनता है बनता है।
इसे सिंथेटिक दूध कहते हैं। देखने में यह असली दूध जैसा ही लगता है। इसे गाय भैंस के दूध में मिलाकर आसानी से बेचा जा सकता है। इस किस्म के मिलावटी दूध में लगा, दूध के लगातार सेवन से शारीरिक विकास में बाधा, आँखों की रोशनी का जाना, पेट में अल्सर और नपुंसकता जैसी बीमारियाँ हो जाती हैं। सरसों का तेल, रेपसीड तेल मिल, तेल मिले सरसों के तेल का प्रयोग से पक्षाघात या लकवा मार जाता है। इससे सुस्ती, बेचैनी, धड़कन बढ़ने की बीमारी तथा कैंसर तक हो सकता है। अरहर की दाल, अरहर की दाल में खेसारी की दाल मिली होने के, होने पर बहुधा पक्षाघात रोग हो जाता है। पिसी हल्दी, शीशा अत्यंत विषैला पदार्थ है। हल्दी में आटा भूसी की मिलावट कर उसे अच्छा पीला रंग देने के लिए शीशे का एक यौगिक लेड क्रोमेट मिला दिया जाता है, जिसका बुरा प्रभाव वृक्क, यकृत तथा धमनियों पर पड़ता है। हरी सब्जी, परवल, भिंडी, पालक, सोया आदि सब्जी को सुंदर और आकर्षक लगने के लिए व्यापारी हरे रंग के, हरे रंग से रंग देते हैं। इस प्रकार रंगी गई सब्जियों का प्रयोग स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। इससे पेट में बीमारियाँ, पेट की बीमारियाँ होती हैं। इसी प्रकार मिठाइयाँ बना, बनाते समय लोग कम दाम के खाने वाले रंगों का प्रयोग करते हैं। ऐसे, ऐसी रंगीन मिठाई भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। मिल, मिलावट जन्य भोज्य पदार्थों का अधिक समय तक प्रयोग करते रहने से मनुष्य की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। इस प्रकार हम कई रोगों के शिकार हो जाते हैं। अतः हमें खाद्य पदार्थों की शुद्धता की जानकारी होनी चाहिए। आइए जानें शुद्ध पदार्थों की पहचान कैसे करेंगे। असली शहद की पहचान। मक्खी शहद में गिरने पर निकल जाती है। रुई का कपड़ा, रुई या कपड़े की बत्ती शहद में भिगोकर जलाने पर जलने लगती है। नंबर तीन, आँखों में लगाने पर बहुत जलन होती है और आँख में पानी आता है। पाँच, कुत्ते को यदि खिलाया जाए तो वह कभी नहीं खाएगा। शुद्ध दूध की पहचान कैसे करेंगे? शुद्ध दूध सफ़ेद, स्वादिष्ट व दूधिया होता है। शुद्ध दूध को गर्म करने पर उसमें मलाई अधिक मोटी पड़ती है। शुद्ध दूध के एक बूंद को जब किसी समतल चिकनी सतह पर हथेली या हथेली पर छोड़ी जाए, जाती है तो अपने स्थान पर स्थिर होकर पड़ी रहती है, जबकि मिलावटी दूध की बूंद अपने स्थान से तुरंत बहकर फैल जाती है। आज आप बाज़ार से कोई सामान खरीदते हैं तो पैकेट में, पैकेट पर लिखी कौन कौन सी जानकारी देखते हैं?
स्टार्च, डिटर्जेंट पाउडर और आदि मिलाकर सिंथेटिक दूध बन जाता है। गतिविधि देखते हैं बच्चों। अपने ही घर में आई खाद्य सामग्रियों व दूध की जाँच बड़ों की मदद से कीजिए। मिलावटी वस्तुओं से बचाव के लिए हम क्या करें, आइए देखते हैं बच्चों। जहाँ तक संभव हो दूध विश्वस्त विक्रेताओं से लें। आटा, बेसन, पिसे मसाले, बड़ियाँ तथा पापड़ आदि भोज्य पदार्थ घर पर ही बनाएँ। ताजे व अच्छे किस्म के फल व सब्जी खरीदें। यदि संभव हो तो घर में सब्जियाँ उगाएँ। नंबर चार, अनाज तथा दालें आदि खरीदते समय यह देख लें कि वह पुराना या कीड़े युक्त ना हो। नंबर पाँच, तेल, घी, पिसे मसाले आदि वस्तुएँ विश्वस्त विश्वस्त कंपनियों में बनी हो तथा मुहरबंद पैकेट देखकर ही लें। सरसों का तेल बाजार से ना खरीदकर स्वयं पेराई कराए कराए हुए सरसों के तेल का प्रयोग करें। अधिक आकर्षक एवं रंग बिरंगी मिठाइयों को न खरीदें। एग मार्क मुहर लगी हुई वस्तुएँ खरीदें। बाजार भाव से अधिक सस्ते दाम पर खाद्य पदार्थों को न खरीदें। दवाइयाँ सर्वमान्य दवाइयों की दुकान से ही खरीदें और खरीदी दवाइयों का कैश मेमो अवश्य ले लें। दवा खरीदते समय उसकी एक्सपायरी डेट अवश्य देखें। एक्सपायरी डेट समाप्त होने के बाद दवा कदापि ना खरीदें। खट्टे अम्ल युक्त पदार्थ जैसे दही को तांबे या पीतल के बर्तन में ना रखें। ऐसा करने से भोजन पदा, भोज्य पदार्थ विषाक्त हो जाते हैं। आलू के अंकुर में सोलेनाइन नामक विष होता है, अतः अंकुर निकल, निकले आलू का प्रयोग ना करें। इन्हें भी जानें। भोज्य पदार्थों में मिलावट को रोकने के लिए कानून बनाए हुए हैं। खाद्य निरीक्षक भोज्य, भोजन के उपरांत बिक्री तथा बेच, बेचने की पद्धति का आकस्मिक निरीक्षण करते हैं। नमूना लेकर विश्लेषक जाँच के लिए प्रयोगशाला में भेजते हैं। यदि मिलावट पाई गई तो भोजन में मिलावट अधिनियम के अंतर्गत निर्माता को पर मुकदमा चलाया जाता है। छः माह से छः वर्ष तक की कैद और कम से कम एक हज़ार रुपये का जुर्माना किया जाता है। नंबर दो, खाद्य सामग्रियों में मिलावट की सूचना तत्काल उपभोक्ता फोरम, कंज्यूर कंज्यूमर फोरम या उस क्षेत्र के पुलिस विभाग को देनी चाहिए। अब बच्चों अभ्यास कार्य देखते हैं। सही विकल्प के सामने दिए गए गोले गोल घेरे को काला करिए। हींग में मिलावट होती है, किस चीज़ की होती है? पपीते के बीज की, भुट्टे के बाल से, गेरू मिट्टी से या गोंद से। पिसी मिर्च में मिलावट होती है गेरू मिट्टी, घास के बीज से, बालू से या लकड़ी के बुरादे से। सरसों के तेल, सरसों का तेल विषाक्त हो जाता है तेल मिलाने से, पानी मिलाने से, अलसी का तेल मिलाने से या रैपिड रेपसीड से। चौथा प्रश्न है, मिलावट, मिलावटी तेल के इस्तेमाल से कौन सी बीमारी होती है? पिसी हल्दी में किसकी मिलावट होती है? सरसों का तेल क्या मिलाने से विषाक्त हो जाता है? मिलावटी तेल के इस्तेमाल से कौन सी बीमारी होती है? लेड क्रोमेट क्या है? इसका मानव शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है? हरी सब्जी में क्या मिलावट होती है? दूध में क्या मिलावट की जाती है? मिलावटी दूध से क्या परेशानी हो सकती है? लेड क्रोमेट क्या है? शुद्ध दूध की क्या पहचान है? खाद्य पदार्थों में मिलावट से स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? असली शहद की क्या पहचान है? कोई चार लक्षण लिखिए। नंबर पाँच, दूध में क्या क्या मिलावट की जाती है? मिलावटी वस्तुओं से बचाव के लिए हम क्या करें? कोई पाँच उपाय लिखिए। भोज्य पदार्थों में मिलावट को रोकने के लिए क्या कानून बना बना हुआ है? खाद्य सामग्रियों से मिलावट की सूचना तत्काल कहाँ करनी चाहिए? सभी बच्चे इन सभी प्रश्नों को अपनी अपनी कॉपी पर लिखेंगे, याद करेंगे और इसी के साथ आज का यह पाठ समाप्त होता है। कल नए पाठ के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए सभी बच्चों को बाय बाय।